हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं TMB Bank के बारे में। तो TMB Bank ने कई पोस्टर निकाली है IT specialist and clerk के लिए। तो किस तरह से आप IT specialist and clerk के लिए अप्लाई कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन आपको किस तरह से करना है, एप्लीकेशन फॉर्म किस तरह से भरना है, फ़ी पेमेंट कैसे करनी है, डॉक्यूमेंट अपलोड कैसे करना है, ये सारी की सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि एक एक डाउट आपका क्लियर हो सके। तो इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, वहां से आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। तो ये जो रजिस्ट्रेशन है वो छः सोलह तारीख दसवां महीना 2023 से स्टार्ट हो चुका है एंड एंड जो है इस एप्लीकेशन वो छः ग्यारह दो हज़ार तेईस में एंड हो जाएगा। ठीक है, तो आपको सिंपली क्या करना है, सबसे पहले तो रजिस्टर करना है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए येलो कलर का जो दिख रहा है आपको click here for new registration, उस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी बेसिक डिटेल्स देनी है रजिस्ट्रेशन के लिए, फोटो सिग्नेचर अपलोड करने हैं, ठीक है, फिर डिटेल्स देनी है, अदर डिटेल्स देनी है यहाँ पे, फिर प्रीव्यू कर लेना है और फिर आपको यहाँ पे अपलोड्स करने हैं अपने डॉक्यूमेंट एंड then payment करना है। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं। सिक्स स्टेप में आप यहाँ पे अपना एप्लीकेशन फॉर्म रजिस्ट्रेशन करोगे। तो यहाँ पे आपको अपना सबसे पहले तो यहाँ पे फर्स्ट नेम लिखना है एंड then confirm कर देना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे अगर आपका कोई मिडल नेम वगैरह है तो यहाँ पे मिडल नेम लिखना है, then confirm कर देना है। नहीं है तो आप इसे छोड़ सकते हैं। लास्ट नेम है तो लास्ट नेम लिखिए और then confirm करिए, और लास्ट नेम नहीं भी है तो भी आप इसे छोड़ सकते हैं। तो यहाँ पे हम लास्ट नेम लिखेंगे एंड कंफर्म करेंगे। यहाँ पे आपका अपना फुल नेम शो होने लगेगा। ठीक है, मैं आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर लिखना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे आपको कंफर्म कर देना है मोबाइल नंबर। यहाँ पे आपको अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर लिखना है अगर कोई है आपके पास तो, नहीं आता तो आप इसे छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको भी अपनी ईमेल आईडी लिखनी है, एट the rate से पहले वाली ईमेल आईडी लिखनी है। यहाँ पे आपको डोमेन सेलेक्ट कर लेना है, जी मेल डॉट कॉम है, हॉटमेल है, जो भी आप यूज़ करते हैं वो सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कंफर्म ईमेल आईडी कर देनी है, उसी के पूरी ईमेल आईडी आपको यहाँ पे दोबारा कंफर्म करनी है। फिर ये जो सिक्योरिटी कोड दिया गया इसको लिखना है एंड सेव एंड नेक्स्ट करना है। ठीक है, सेव एंड नेक्स्ट करना है आपको यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे फोटो सिग्नेचर अपलोड करना है। ठीक है, तो फोटो सिग्नेचर अपलोड कर सकते हैं। यहाँ से गाइडलाइंस है, अगर फोटो सिग्नेचर अपलोड करने में कोई दिक्कत आए तो आप ये देख सकते हैं। जो फोटो का साइज़ होगा वो 20 से 50 के बी का होगा, तो यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। और जो सिग्नेचर का साइज़ होगा वो 10 से 20 के बी का होगा। तो ये कंफर्म बटन है, इस पर आप क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ यहाँ दोबारा सिग्नेचर अपलोड करने के बाद कंफर्म बटन इस पर क्लिक कर देना है। ठीक है, तो फोटो सिग्नेचर अपलोड करने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे आपको डिटेल्स भरनी है अपनी। तो सबसे पहले तो पोस्ट सेलेक्ट करना है कि आप किस पोस्ट के लिए सेलेक्ट करना चाहते हैं। ठीक है, क्लर्क के लिए या फिर आप IT specialist, system administrator के लिए, नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर के लिए, ठीक है, IT specialist officer है स्केल 1 के लिए, ठीक है, जो इस पे के लिए ऑपरेट करना चाहते हैं, डेटाबेस के लिए या फिर एप्लीकेशन डेवलपर के लिए। तो जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लर्क के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो क्लर्क पे, उसके बाद आपको बताना है कि कौन से लैंग्वेज है वो बताना है, कौन से स्टेट से आप अप्लाई कर रहे हैं, कौन से स्टेट के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो बता देना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे आपको कैटेगरी बतानी है, ठीक है। तो यहाँ से आपको कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना है, कंफर्म कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि अगर आप 40% से ज़्यादा डिसेबिलिटी हैं तो आपको यस करना है, अदरवाइज़ आपको नो करना है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन है, अगर आप यस करते हैं, ठीक है, तो आपके पास आ, कोई ऑप्शन, मतलब आप एलिजिबल नहीं होंगे अगर आप यस करते हैं तो, ठीक है। तो आपको 40% से आप ज़्यादा अगर आप डिसेबल है तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं है, ठीक है। और तो यहाँ पे आपको नो करना है सिंपली, अगर तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो यहाँ पे आपको बताना है कि आप है या नहीं है, है तो सर्विस आपको यस करना है, अगर आप एक्स सर्विसमैन नहीं है तो नो कर सकते हैं, पीरियड ऑफ सर्विस बता सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएट है, अगर आपने कर रखी है तो आपको यस करना है, अदरवाइज आपको नो करना है, ठीक है। यानी अब अगर आप अपीयर कर रहे हो तो आपको नो करना है, वरना आपको यस करना है अगर आपने कर चुका हो तो। अगर यहाँ पे आप, यहाँ पे आपको रिलीजन सेलेक्ट कर लेना है, आप हिंदू हो, मुस्लिम हो, जो भी हो, जिस कम्युनिटी से बिलोंग करते हो। उसके बाद अगर आप माइनॉरिटी कम्युनिटी में आते हो तो आपको यस करना है, अदरवाइज नो करना है। यहाँ पे आपको नेशनलिटी ऑलरेडी सिलेक्टेड है, सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन सेलेक्ट करना है, जिस भी सेंटर में जाके एग्जाम देना चाहते हो। उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ से आप डेट, यहाँ से मंथ एंड यहाँ से आप ईयर सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ से आप ये जब डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेंगे तो उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी एज शो होने लगेगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, मेल हो, फीमेल हो, ट्रांसजेंडर हो, वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद अगर आपका कोई मतलब आपका कोई ट्विन ब्रदर है तो या सिस्टर है तो यस करना है, जेंडर बताना है। उसके बाद यहाँ पे उसका नाम बताना है, नहीं है तो सिंपली नो करेंगे हम और आगे बढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना मैरिटल स्टेटस बताना है, मैरिड हो या फिर अनमैरिड हो, ठीक है। अगर आप मैरिड हो तो सिंपली यहाँ पे आपको स्पाउस का नेम लिखना पड़ेगा और अनमैरिड हो तो ये ऑप्शन हट जाता है। तो यहाँ पे सिंपली आपको यहाँ पे अपने पिताजी का नाम, माताजी का नाम लिखना है, यहाँ पे एड्रेस लिखना है, आपको अपना पक्का पूरा पूरा एड्रेस लिखना है। यहाँ पे कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस जहाँ पे आप प्रेजेंटली रह रहे हो वो लिखना है, ठीक है। तो ये एड्रेस तीन लाइन का है, तो तीनों को यूज़ करिए, एक लाइन में पैंतीस करेक्टर लिख सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट लिखिए, स्टेट सेलेक्ट करिए एंड यहाँ से आप स्टेट सेलेक्ट कर सकते हैं जहाँ भी आप कॉरस्पॉन्ड रह रहे हो। उसके बाद यहाँ पे पिन कोड लिखिए और अगर सेम है दोनों एड्रेस तो यहाँ पे सिंपली टिक कर सकते हो आप, और अगर सेम नहीं है तो सिंपली आपको दोबारा से फिल करना है, परमानेंट एड्रेस फिल करना है यहाँ पे और यहाँ पे आपको कंफर्म कर देना है, ठीक है। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट और यहाँ से स्टेट सेम चीज़ें हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको सेलेक्ट कर लेनी है, यहाँ पे पिन कोड है तो ये सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपको जीएसटी इनवॉइसिंग के लिए एक एड्रेस सेलेक्ट करना है, तो आप परमानेंट या कॉरस्पॉन्ड जो भी एड्रेस सेलेक्ट करना चाहे वो सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे फीस दिखाई गई है सात सौ आठ रुपये आपको फ़ी करना है, वैलिडेट करना है, ओके कर देना है and then save and next पे क्लिक करना है। सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद इस पहले तो उसको हटा देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपका graduation and post graduation details मांगी गई है, तो सबसे पहले वो फिल करना है। यहाँ से आपको सबसे पहले तो सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है कि कौन से डिग्री की है आपने। उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ पासिंग बताना है और यहाँ से आप month year July select sorry day month year select कर सकते हैं and then percentage of mark यहाँ पे बताना है आपको।
यहाँ पे जितने परसेंटेज आए वो बता देना है, जिस भी ग्रेड में आए वो आपको बता देना है, ठीक है। तो यहाँ से बता दिया हमने, पोस्ट ग्रेजुएशन की डिटेल्स देनी है आपको, ठीक है। तो सेम है, आपको सब्जेक्ट चूज करने हैं, डे मंथ पासिंग बताने हैं और बाकी सारी डिटेल्स बतानी है। यहाँ पे अगर आपका कोई एक्सपीरियंस है, अगर कहीं आपने कर रखा है, अगर आपने एक्स सर्विसमैन सेलेक्ट किया है तो वहाँ पे आपको अपनी डिटेल देनी पड़ेगी, जैसे नेम ऑफ एम्प्लॉयर, डेजिग्नेशन क्या है थी, प्रेजेंटली वर्किंग हो या फिर नहीं हो, टोटल टाइम पीरियड क्या था वो यहाँ पे सेलेक्ट करना पड़ेगा आपको, ठीक है, कब से कब तक, नेचर ऑफ ड्यूटीज़ क्या था, छोड़ने का कारण क्या था, ये सारी की सारी चीज़ आपको बतानी पड़ेगी। उसके बाद यहाँ पे आपका ईयर ऑफ एक्सपीरियंस आ जाएगा, और करना ऐड करना चाहते हो तो ऐड मोर पे क्लिक कर सकते हो। यहाँ पे लैंग्वेज है, कई सारी लैंग्वेज ऐड कर सकते हो, ठीक है, तो प्रॉफिट हो, हो सकता है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे आप, मैंने एक लैंग्वेज सेलेक्ट कर लिया है, इंग्लिश आपको आती है तो इंग्लिश हिंदी सेलेक्ट कर सकते हो। Read write speak and validate कर देना है, सेव एंड नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। तो ये आपका रजिस्ट्रेशन का लास्ट स्टेप है। यहाँ पे सिंपली आपको I agree कर देना है और यहाँ पे कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक करना है, बैक क्लिक करना है अगर आपको कुछ एडिट करना है, अगर कुछ गलती लग रहा है, वरना आप कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे, कंफर्म कर देंगे। ओके करने के बाद यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट में सिर्फ दो चीज़ अपलोड करना है, एक तो left thumb impression and hand written declaration. तो किस तरह से आपको अपलोड करना है, हैंड रिटन डिक्लेरेशन के लिए मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा। तो अभी आपको एक पीडीएफ दिखेगी, ठीक है, मैं पीडीएफ दिखाता हूँ आपको एक खोल के। तो ये पीडीएफ है, तो इस पीडीएफ का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो इस पीडीएफ में आपको जाना है चार पाँच नंबर पेज पे, वहाँ पे आपको डिक्लेरेशन मिल जाएगा और भी कई सारी डिटेल्स मिल जाएगी कि किन किन स्टेट में कितनी कितनी वैकेंसीज है, ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगी। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है आपको यहीं देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, ऑनलाइन एग्जाम में क्या क्या क्वेश्चंस आएंगे, कितने कितने क्वेश्चंस आएंगे, सब देखने को मिलेंगे। एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ पड़ेंगे, ये सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। सैलरी क्या होने वाली है पर ईयर पर मंथ आपकी, वो भी यहाँ पे यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। किस तरह से आपको अप्लाई करना है वो भी आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। डिक्लेरेशन में क्या लिखना है, ये ये लिखना है, ठीक है। तो ये ब्लैक में जो दिख रहा है, डार्क ब्लैक में, आपको सिंपली यही डिक्लेरेशन में लिखना है, अपना नाम लिख देना है स्पेस की जगह और यहाँ पे अपलोड कर देना है। अपलोड हो जाने के बाद मैंने सारी चीज़ें अपलोड कर दी है। आपको सिंपली क्या करना है, सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ओके कर देना है। उसके बाद ये जो पेमेंट है इसके लिए सबसे पहले तो आपको कंफर्म करना पड़ेगा, तो उसके लिए आपको कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल कर लिया यहाँ पे वाई के आर टू शी, यहाँ पे कैप्चा फिल कर लिया। कैप्चा फिल करने के बाद यहाँ पे आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आपके पास पेमेंट ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस हैं जिससे आप पेमेंट कर सकते हैं। डेबिट कार्ड है, अदर बैंक डेबिट कार्ड है, इंटरनेट बैंकिंग है, वॉलेट है, कैश है, क्यूआर है, यूपीआई है। तो इन सभी से आप पेमेंट कर सकते हैं। मैंने डेबिट कार्ड को सिंपली सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पे आपको डेबिट कार्ड नंबर बताना है, एक्सपायरी डेट बताना है, ठीक है, जो कोई भी मंथ है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे ईयर बताना है, यहाँ पे सीवीवी बताना है, यहाँ पे कार्ड होल्डर जिसका भी कार्ड यूज़ कर रहे हैं तो उसका नाम, अपना कर रहे हैं तो अपना नाम बताना है। आपको एक ओटीपी मिलेगी मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद उस ओटीपी को फिल करना है। रजिस्टर बैंक मोबाइल नंबर पे आपको ओटीपी आएगी। फिल करने के बाद आपका सक्सेसफुली पेमेंट हो जाएगा। पेमेंट हो जाने के बाद अपना एप्लीकेशन फॉर्म को आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर कोई भी रिलेटेड मतलब डॉक्यूमेंट रिलेटेड अगर आपको कोई समस्या आ रही हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा। या कोई भी समस्या आ रही हो, कोई भी प्रॉब्लम आए, कुछ भी प्रॉब्लम आए फॉर्म फिल करते समय तो आप पूछिए, मैं ज़रूर बताऊंगा। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर देना ताकि वो भी इन बेहतर अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठा सके और इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सके। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना ताकि कोई भी अपकमिंग लेटेस्ट नोटिफिकेशन या एग्जाम आते हैं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको मिलते रहे। तो मिलते हैं ऐसी ही लेटेस्ट नोटिफिकेशन साथ अगली वीडियो में। धन्यवाद।